ग्रीन मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका अपने Green Planet के यूट्यूब चैनल पर। नई वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
ग्रीन मॉर्निंग मैं राजेंद्र मिश्रा। आज हम इस भटे के खेत पे खड़े हुए हैं, जहाँ पे डिस्ट्रिक्ट खरगोन के अंतर्गत ही आता है और ये सोमाखेड़ी हमारा गांव है। और हमारे फार्मर ने आज यहाँ पे इस भटे के खेत पे फिर से यूज़ किया है। और ये जब हमने यूज़ किया वीडियो बनाया था आज से पैंतालीस रोज़ पहले, या पैंतालीस दिन का जब फसल था तब बनाया था। और उसमें और आज के डेट में अगर देखा जाए तो फ़र्क क्या हुआ, तो हम हमारे फार्मर से जानते हैं कि उन्होंने क्या क्या करा और अभी तक ये कितना उत्पादन ले चुके हैं, उसकी क्वालिटी क्या है। तो हम जाएंगे तो हम क्वालिटी पहले जानना चाहेंगे सर कि आपने जो बैगन लिया है उसका क्वालिटी आप बताइए।
सर ये रहा इसका क्वालिटी।
ये क्वालिटी है इसका, है ना?
अभी इसमें और भी चांसेस है बढ़ने के। कम अभी मैंने जो तोड़ा लिया था उसमें कम से मैंने एक भट्टे को गिना था कम से कम साढ़े सात सौ ग्राम का बैठा था।
मतलब साढ़े सात सौ ग्राम का एक भटा है। और अभी जो आपने तोड़ने के बाद जो भटे की साइज़ है वो ये भटा है यहाँ पे। और अभी तक आपने क्या क्या यूज़ कर दिया इसके ऊपर वो बताइए, विस्तार से बताइए।
इसमें इसमें मैंने सर सबसे पहले भूमि पावर यूज़ किया था, उसके बाद सैलरी बनाकर प्रीमियम और ये डाला था ज़मीन में, मिट्टी के अंदर।
हम्म। मिट्टी के अंदर आपने डाला था।
ऊपर से मैंने grow nitro king, bloom, neem pesticide, FC, Virosol शुरू यूज़ किए हैं।
मतलब शुरू से आखिर तक सारे प्रोडक्ट आपने यूज़ किए। इसमें केमिकल तो कोई यूज़ नहीं किया?
नहीं, अभी तक कुछ भी नहीं किया है।
तो अगर देखते हैं कि केमिकल अगर यूज़ नहीं किया तो अभी फसल की जो स्थिति आप देखेंगे तो ये हमारा पौधे हैं। और इसकी अगर देखा जाए तो बढ़वार आप बताएं सर।
मतलब दो तोड़े हुए हैं, दोनों तोड़े में बढ़ के ही उत्पादन मिला है। अब तीसरा तोड़ा आने वाला है।
मतलब अभी आपने कितना तोड़ लिया?
दो बार।
दो बार तोड़ चुके हैं।
हम्म।
कितना लगभग उत्पादन आपका निकला है?
मतलब पहली बार में निकला था आठ से दस पन्नी के आसपास, दूसरे राउंड में अभी बाईस पन्नी निकला है।
जी। हम्म। तो एक नॉर्मल बताइए कि अगर केमिकल जो फार्मर यूज़ करते हैं बैगन के खेतों में, उसमें और इसमें क्या डिफरेंस दिख रहा है आपको?
अभी फ़िलहाल कंडीशन में देखें तो उसके बजाय ये प्लाट बेटर दिख रहा है।
ये प्लाट प्लाट बेटर है।
हाँ।
और अगर क्वालिटी वाइज देखें तो आज अगर देखा जाए तो ये क्वालिटी है इनकी, ये बैगन है और मेरे ख्याल से हाईएस्ट साढ़े सात सौ ग्राम, मतलब फार्मर का कहना है हाईएस्ट साढ़े सात सौ ग्राम का इन्होंने भटा निकाला है।
हाँ।
और विदाउट केमिकल, केमिकल एक दाना भी इस पर नहीं है, किसी भी तरीके से कोई स्प्रे नहीं किया गया है।
और ना नीचे।
Green Planet Bio Products का पूरा इस्तेमाल इस खेत पे हुआ है, जो आज फसल की आप देखेंगे तो ये पूरा स्वस्थ फसल है पूरी। और इस तरीके से हमारे फल भी लग रहे हैं, अगर देखा जाए इस तरीके से फल भी है। ब्रांचेस देखा जाए तो ब्रांचेस बहुत निकल रही है, ये पौधे की ब्रांचेस है ये पूरी, मतलब ब्रांचेस का बहुत ज़्यादा फैलाव भी हो रहा है, मतलब पौधे का बहुत ज़्यादा एक तरीके से किसान का।